स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों हर महीने एक इनकम शुरू करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर हर महीने खर्चे के लिए हमारे पास कुछ ना कुछ आमदनी होना बहुत ज़रूरी है। उसे आप चाहें से जॉब से शुरू करें या फिर एक बार निवेश करके भी अपने लिए हर महीने एक इनकम आप शुरू कर सकते हैं। दोस्तों जब एक बार हमारे पास ज़्यादा बड़ा फंड कहीं से आता है, या तो हमारे पास कोई बड़ी एफडी है वो हमने उसके पैसे निकाले हैं, या फिर हमने कोई प्रॉपर्टी बेची है जिसका पैसा हमारे पास एक साथ आया है, तो दोस्तों हम उसे भी निवेश करके अपने लिए लगातार तीस साल तक यानी ज़िंदगी भर हर महीने एक इनकम शुरू कर सकते हैं और जो पैसे आप इसके अंदर निवेश करते हैं वो भी यहाँ पर बढ़ जाते हैं। वैसे दोस्तों हमारे पास तीन ऑप्शन होते हैं स्कीम में निवेश करके हर महीने इनकम हासिल करने के। पहला होता है बैंक एनुइटी डिपॉजिट स्कीम, दूसरा होता है post office की Monthly Income scheme, तीसरा एलआईसी की जीवन अक्षय और जीवन शांति पॉलिसी। लेकिन दोस्तों इसके अलावा भी आपके पास एक और ऑप्शन होता है जिसमें रिस्क ज़रूर होता है, लेकिन यहाँ पर आपको जो इनकम होती है वो किसी भी स्कीम से ज़्यादा होती है। ये ऑप्शन आपके पास होता है Mutual Funds का। इसके अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है swp plan में, यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉ प्लान में। इसके अंदर आप हर महीने एक इनकम शुरू कर सकते हैं, जो भी आप इसके अंदर पैसे निवेश करते हैं उसके अकॉर्डिंग। तो दोस्तों आज हम आपके लिए एक्सिस की एक ऐसी ही स्कीम लेकर आए हैं जिसके अंदर आप एक बार निवेश करके अपने लिए उन्नीस हज़ार रुपये की इनकम शुरू कर सकते हैं और उसके बाद भी जो पैसे आप इसके अंदर डिपॉजिट करेंगे वो भी यहाँ पर कई गुना तक आपके बढ़ जाएंगे। क्योंकि दोस्तों अगर हम बात करें महंगाई दर की तो वो भी साढ़े छः परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है। इसलिए आपको हमेशा एक ऐसे निवेश ऑप्शन में निवेश करना चाहिए जहां पर आपको रिटर्न के हिसाब से आप महंगाई को बीट कर सकें। क्योंकि अगर हम ब्याज दर की बात करें तो अब आपको ज़्यादा से ज़्यादा किसी भी स्कीम में पाँच से लेकर सात फीसदी तक की ब्याज दर मिलती है और साढ़े छः परसेंट के हिसाब से महंगाई दर है। तो आप सोच सकते हैं कि लॉन्ग टाइम में अगर आप निवेश करते हैं तो आप महंगाई को भी बीट नहीं कर पाते हैं, इससे आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होता है, जबकि Mutual Funds scheme के अंदर आपको अच्छा रिटर्न मिलता है। तो आज हम एक्सिस की इस शानदार स्कीम के बारे में पूरी बेसिक जानकारी के साथ बात करेंगे और साथ के साथ कैलकुलेट करके भी चेक करेंगे कि उन्नीस हज़ार रुपये की इनकम शुरू करने के लिए कितने पैसे जमा करने हैं और जो आप जमा करेंगे वो कितने बढ़कर आपको वापस मिलने वाले हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें इस स्कीम के रिटर्न की, तो पिछले एक साल का रिटर्न स्कीम ने seven point three one percent का दिया है। अगर हम तीन साल के रिटर्न की बात करें तो twenty point five four percent का है। पाँच साल की बात की जाए तो स्कीम ने eighteen point two nine percent का रिटर्न दिया है। और दोस्तों ऑल टाइम की बात करें, जब से स्कीम शुरू हुई है तब से लेकर अब तक लगातार इस स्कीम ने एनुअली 18.65% का रिटर्न दिया है। दोस्तों ये एक Mutual Funds की स्कीम है जिसका नाम है Axis mid cap direct plan growth. दोस्तों इसका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर जो मिड कैप कैटेगरी के शेयर हैं उनके अंदर निवेश किया गया है। अगर हम लंबे टाइम की बात करें तो स्टॉक मार्केट के अंदर मिड कैप कैटेगरी के जो शेयर हैं उन्होंने काफ़ी शानदार प्रॉफिट दिया है। यही वजह है कि इसके अंदर अगर आप आज निवेश करते हैं शॉर्ट टर्म में भी यहाँ पर आप एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि अगर हम छः महीने की बात करें तो यहाँ पर इसका जो एनएवी है वो काफ़ी कम हो चुका है, यानी एटी रुपीज़ के करीब था सत्रह जनवरी को, और दोस्तों यहाँ पर गिर के स्टॉक मार्केट की करेक्शन की वजह से सिक्सटी सेवन रुपीज़ का आ चुका था, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी रिकवरी देखने के लिए मिली है और दोबारा से इसका नेवी का प्राइस सिक्सटी एट रुपये हो चुका है। दोस्तों एनएवी होता है नेट एसेट वैल्यू, यानी कि जो भी आप पैसे इसके अंदर निवेश करते हैं इस यूनिट प्राइस के हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर कि आपको कैसे निवेश करना है, तो Mutual Funds के अंदर जैसे हमने आपको बताया एक ऑप्शन आपको मिलता है swp plan का, यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉ प्लान का। इसके हिसाब से ही यहाँ पर आपको निवेश करना है। अगर हम थोड़ा सा बेसिक समझें तो जैसे इसके अंदर आपने एक बार पैसे निवेश किए और एक महीने के अंदर आपको रिटर्न मिला 18% का, तो इस रिटर्न के हिसाब से आपके डिवाइस पर जो भी पैसे बनते हैं उसमें से ही आपको एक पे आउट मिल जाता है और जो बाकी के पैसे होते हैं वो आपके जो जमा करते हैं उसके अंदर ऐड होते हैं। तो इससे क्या होता है कि यहाँ पर हर महीने एक इनकम भी हो जाती है और आपके जो पैसे हैं वो भी यहाँ पर बढ़ जाते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर एनएवी की, यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो ये भी कम है सिक्सटी एट रुपीज़ सेवेंटी टू पैसे का। दोस्तों एनएवी जैसा हमने आपको बताया Mutual Fund scheme का यूनिट प्राइस होता है, जो भी आप इसके अंदर निवेश करते हैं और जो एनएवी का प्राइस होता है इसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। रेटिंग इसकी शानदार है फाइव और स्कीम का फंड साइज है सत्रह हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ रुपए, यानी इतने पैसे लोगों ने इस फंड के अंदर निवेश किए हुए हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग की कि आपका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर किन शेयरों में निवेश किया गया है, तो यहाँ पर आपका पैसा Cholamandalam, ICICI bank, Astral limited, Trident, Bajaj finance, Coforge, Voltas limited, Avenue Supermart, Bata India, जो दोस्तों बेहतरीन कंपनी है मिड कैप सेक्टर की, उनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है। अगर हम दोस्तों चेक करें इसका एक्सपेंस रेशियो तो ये भी कम है 0.46% का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो क्या होता है? खर्चा। जैसे कि इसके अंदर आप एक बार निवेश करते हैं और जो एक्सपेंस रेशियो होता है पहले इतने परसेंट पैसे आपके डिपॉजिट में से काटे जाते हैं और जो बाकी के पैसे होते हैं उसके हिसाब से जो करंट एनएवी का प्राइस होता है तब आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। अगर हम फंड मैनेजमेंट टीम की बात करें कि इस फंड को कौन मैनेज कर रहे हैं, तो दोस्तों इस फंड को मैनेज कर रहे हैं श्रेयस 2016 से और हितेश दास 2020 से, क्योंकि आपके पैसे को स्टॉक मार्केट के अंदर मैनेजमेंट के तहत ही डिसाइड किया जाता है कि कहाँ पर निवेश करना है और कहाँ से निकालना है। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर एक्सिस Mutual Fund हाउस की, तो इंडिया में सेवन नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी 4 सितंबर 2009 में और कंपनी के पास जो एयूएम है यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब दो लाख इकसठ हज़ार एक सौ साठ करोड़ रुपए है, यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर एक्सिस Mutual Fund हाउस के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों ये तो बात हुई स्कीम की। इस स्कीम का जो रिटर्न है एनुअली अब तक लगातार करीब 10 साल से वो है 18.65% का, लेकिन आने वाले टाइम में ये स्कीम अगर आपको रिटर्न देती है 17% एनुअली का और यहाँ पर आप हर महीने इनकम शुरू करते हैं उन्नीस हज़ार रुपये की, तो यहाँ पर आपको कितने पैसे जमा करने हैं और जो आप जमा करेंगे वो कितने बढ़कर आपको वापस मिलेंगे, चलिए अब हम इसे एक बार कैलकुलेट करके भी समझते हैं। दोस्तों ये हमारे पास एक Mutual Funds का swp कैलकुलेटर यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉ प्लान का कैलकुलेटर। इस स्कीम के अंदर अगर आप एक बार 17 लाख रुपए का निवेश करते हैं रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम में 17 परसेंट का। यहाँ पर आप अपने लिए हर महीने इनकम शुरू करते हैं उन्नीस हज़ार रुपये की। दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप यहाँ पर पाँच साल के लिए निवेश करते हैं तो उन्नीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके सत्रह लाख रुपये बढ़कर बीस लाख छः हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 10 साल के लिए निवेश करते हैं तो उन्नीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको बाईस लाख अस्सी हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके सत्रह लाख रुपये बढ़कर छब्बीस लाख उनासी हज़ार चार सौ उनतालीस रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 15 साल के लिए निवेश करते हैं तो उन्नीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको चौंतीस लाख बीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके सत्रह लाख रुपये बढ़कर इकतालीस लाख चौवन हज़ार एक सौ सड़सठ रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप निवेश करते हैं 20 साल के लिए तो उन्नीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको पैंतालीस लाख साठ हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके सत्रह लाख रुपये बढ़कर तिहत्तर लाख सतासी हज़ार चार सौ बत्तीस रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को इस स्कीम के अंदर अगर आप 25 साल के लिए निवेश करते हैं तो यहाँ पर उन्नीस हज़ार रुपये महीना के हिसाब से सत्तावन लाख रुपये का आपको पे आउट मिलेगा और आपके सत्रह लाख रुपये बढ़कर एक करोड़ चवालीस लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ सत्तानवे रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप इस पैसे को इस स्कीम के अंदर निवेश करते हैं तीस साल के लिए तो यहाँ पर आपको उन्नीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से अड़सठ लाख चालीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके सत्रह लाख रुपये बढ़कर तीन करोड़ सत्रह हज़ार नौ सौ छियालीस रुपये हो जाएंगे। तो दोस्तों, Mutual Funds की ये स्कीम लमसम निवेश करके हर महीने एक इनकम का मौका भी देती है और यहाँ पर आपके जो पैसे हैं वो भी किसी भी स्कीम से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन अब बात आती है रिस्क की। दोस्तों, Mutual Funds scheme के अंदर रिस्क होता है क्योंकि यहाँ पर आपका पैसा स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। अगर यहाँ पर आप इस पैसे को निवेश करते हैं दस साल के लिए और ये स्कीम आने वाले टाइम में आपको रिटर्न देती है कम, यानी फिफ्टीन परसेंट का, तो दोस्तों यहाँ पर आपके जो सत्रह लाख रुपए हैं वो सिर्फ उन्नीस लाख सैंतीस हज़ार रुपये बढ़ेंगे। जबकि यहाँ से और रिटर्न अगर आपको कम मिलता है चौदह परसेंट का, तो यहाँ पर आपके सत्रह लाख घट जाएंगे सोलह लाख सत्रह हज़ार। जबकि ये स्कीम अगर आने वाले टाइम में आपको रिटर्न देती है ज़्यादा, यानी ट्वेंटी परसेंट का, तो आपको यहाँ पर मिलेंगे सत्रह लाख की जगह चालीस लाख रुपए, जबकि आपको पे आउट जो मिलेगा वो सेम रहेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आप अपने पैसे पर रिस्क लेकर हर महीने ज़्यादा इनकम शुरू करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो Mutual Funds के swp plan में निवेश करके एक बढ़िया प्रॉफिट भी हासिल कर सकते हैं और एक इनकम भी सेट कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।